नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 4 जनवरी के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, इसरो के गगनयान मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है सही कूट का चयन कीजिए। यहाँ पर पहला कथन है, गगनयान कार्यक्रम की औपचारिक घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2018 को अपने स्वतंत्रता दिवस संबोधन के दौरान की थी। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है गगनयान मिशन की और आपको यह ध्यान में रखना है कि इस मिशन के बारे में औपचारिक घोषणा प्रधानमंत्री के द्वारा अपने 15 अगस्त 2018 के संबोधन के दौरान किया गया था, यानी कि यहाँ पर जो पहला कथन है वो पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, प्रारंभिक लक्ष्य 15 अगस्त 2022 को भारत की स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ से पहले मानव अंतरिक्ष यान को प्रक्षेपित करना था। तो यहाँ पर जब इसकी घोषणा की गई थी 2018 में, तो यह लक्ष्य रखा गया था कि 15 अगस्त 2022 तक, जो कि हमारे स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ है, भारत के द्वारा अपना एक मानव अंतरिक्ष यान अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। इसका उद्देश्य इंडियन लॉन्च व्हीकल पर मनुष्यों को पृथ्वी की निचली कक्षा में भेजने और उन्हें वापस पृथ्वी पर लाने की इसरो की क्षमता का प्रदर्शन करना। लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण यहाँ पर इसके परिचालन में कुछ दिक्कतें आई हैं और यहाँ पर जो मिशन है वह 2023 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। लेकिन यहाँ पर जो कथन है वह पूरी तरीके से सही है। जो शुरुआती लक्ष्य था वह यही था कि 15 अगस्त 2022 तक भारत के द्वारा अपना एक मानव अंतरिक्ष यान अंतरिक्ष में भेजा जाए, यानी कि यहाँ पर जो दूसरा कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है G S L V mark three, जिसे हम एल वी एम थ्री यानी कि लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के नाम से जानते हैं, तीन चरणों वाला भारी उत्थापक प्रक्षेपण वाहन है जिसका उपयोग गगनयान को प्रक्षेपित करने के लिए किया जाएगा क्योंकि इसके पास आवश्यक पेलोड क्षमता है। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि गगनयान को अंतरिक्ष में छोड़ने के लिए G S L V mark three का उपयोग किया जाएगा। तो यहाँ पर यह कथन भी पूरी तरीके से सही है और आपको यह ध्यान में रखना है कि G S L V mark three तीन चरणों वाला एक प्रक्षेपण यान है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस फिगर में यह जी एस एल वी का फिगर है और यहाँ पर तीन स्टेज है। पहला स्टेज जिसे हम एल एक सौ दस के नाम से जानते हैं, यहाँ पर एल का मतलब है लिक्विड। उसी तरीके से जो दूसरा स्टेज है उसे हम एस टू हंड्रेड के नाम से जानते हैं और यहाँ पर एस का मतलब है सॉलिड, यानी कि यहाँ पर सॉलिड स्ट्रेप ऑन मोटर का उपयोग किया जा रहा है। जो तीसरा स्टेज है वह क्रायोजेनिक स्टेज है और यहाँ पर भारत के द्वारा बनाया गया सी ट्वेंटी फाइव क्रायोजेनिक इंजन का उपयोग किया जाता है, यानी कि यहाँ पर जो तीसरा कथन है वो भी पूरी तरीके से सही है।
और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यहां पर तीनों के तीनों कथन सही हैं। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर इसरो के द्वारा यह कहा गया है कि 2022 में इसरो के द्वारा बहुत सारे मिशन संचालित किए जाएंगे। यहां पर गगनयान को लेकर के जो टेस्टिंग मिशन है वो भी किया जाएगा। इसके अलावा अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट उनको भी छोड़ने की योजना बनाई जा रही है। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, पैंगोंग त्सो झील के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहां पर आपको ध्यान रखना है, यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सही नहीं है और यहां पर आपको चार कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, लगभग 160 किलोमीटर तक फैली पैंगोंग झील का एक तिहाई भाग भारत में और दो तिहाई भाग चीन में स्थित है। तो यहां पर चर्चा हो रही है पैंगोंग त्सो झील को लेकर के, और आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि पैंगोंग त्सो झील की लंबाई 160 किलोमीटर है, जिसका एक तिहाई हिस्सा भारत में और दो तिहाई हिस्सा चीन में स्थित है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, यह लगभग 4350 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और दुनिया की सबसे ऊंची मीठे पानी की झील है। अगर हम पैंगोंग त्सो झील की बात करें तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि यह लगभग 4350 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, लेकिन यह दुनिया की सबसे ऊंची खारे पानी की झील है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन गलत हो जाता है, जहां पर यह कहा जा रहा है कि यह दुनिया के सबसे ऊंची मीठे पानी की झील है। यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यहां पर तीसरा और चौथा कथन भी बिल्कुल सही है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इससे जुड़ा हुआ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू में आया है, जहां पर यह कहा गया है कि चाइना के द्वारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास एक ब्रिज का निर्माण किया जा रहा है। यहां पर यह जानकारी दी गई है कि जो ब्रिज चाइना के द्वारा बनाया जा रहा है वह फिंगर एट से 20 किलोमीटर दूर है। आप यहां पर देख सकते हैं यह है फिंगर एट और उससे 20 किलोमीटर की दूरी पर यहां पर ब्रिज का निर्माण किया जा रहा है। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, परमाणु अप्रसार संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है सही कूट का चयन कीजिए। यहां पर पहला कथन है, वर्ष 1968 में हस्ताक्षर करने के लिए खोले जाने और वर्ष 1970 में लागू होने के बाद से अप्रसार संधि में 191 राष्ट्र हैं जो इसके सदस्य हैं, जो कि किसी भी अन्य हथियार परिसीमन संधि से अधिक हैं। तो यहां पर चर्चा हो रही है परमाणु अप्रसार संधि की, और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि एनपीटी एक ऐतिहासिक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका उद्देश्य परमाणु हथियारों और हथियार प्रौद्योगिकी के प्रसार को रोकना है तथा परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देना है। यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे कि 1968 में इस संधि को हस्ताक्षर के लिए लाया गया था और यह संधि 1970 में लागू हुई थी और अभी तक कुल 191 देश इस संधि में शामिल हुए हैं, जिसमें 5 परमाणु हथियार रखने वाले देश भी शामिल हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो पहला कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, अप्रसार संधि उन राष्ट्रों को जिनके पास परमाणु हथियार नहीं है को परमाणु हथियार प्राप्त करने से रोकती है, साथ ही परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों को हथियार हासिल करने में दूसरे देशों की मदद करने से भी रोकती है। तो यहाँ पर यह कथन भी पूरी तरीके से सही है। इस संधि का उद्देश्य वैसे देश जिन्होंने अभी तक परमाणु हथियार नहीं बनाए हैं उन्हें परमाणु हथियार बनाने से रोकना और उसके साथ-साथ वैसे देश जिनके पास परमाणु हथियार हैं उनके द्वारा दूसरे देशों को परमाणु हथियार बनाने में मदद करने से रोकना भी है। यानी कि यहाँ पर दूसरा कथन भी पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी जो संयुक्त राष्ट्र परमाणु ऊर्जा आयोग की परवर्ती है, संधि के अनुपालन की पुष्टि करती है। तो यहाँ पर तीसरा कथन भी पूरी तरीके से सही है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के द्वारा ही उन नियमों का अनुपालन कराया जाता है जिनको कि परमाणु अप्रसार संधि के दौरान बनाया गया था। यानी कि यहाँ पर तीनों के तीनों कथन सही हैं और इसीलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर तीनों कथन सही हैं। तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। इससे जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर यह कहा गया है कि पांच परमाणु संपन्न देश यानी कि यानी कि चाइना, रसिया, यूएस, यूके और फ्रांस के द्वारा एक स्टेटमेंट जारी किया गया है। आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि 4 जनवरी को परमाणु अप्रसार संधि को लेकर के एक रिव्यू बैठक होने वाली थी, जिसे कि कोविड नाइन्टीन के कारण टाल दिया गया है। और इसी के बाद इन देशों के द्वारा यह कहा गया है कि ये देश मिलकर के काम करेंगे ताकि परमाणु हथियार दूसरे देशों तक ना पहुंच जाए, उनका प्रसार ना हो सके। और जिस तरह के हालात है पूरी दुनिया में, उसको देखते हुए इन सभी परमाणु प्रसंपन्न देशों का एक साथ आना बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी कि सार्क और इसके विशिष्ट निकायों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है, संघ का मुख्यालय और सचिवालय बांग्लादेश के ढाका में स्थित है। आपको यह ध्यान में रखना है कि यहाँ पर चर्चा हो रही है सार्क की, और अगर हम सार्क की बात करें तो इसकी स्थापना 8 दिसंबर 1985 को ढाका में सार्क चार्टर पर हस्ताक्षर के साथ हुई थी और अभी इसमें 8 देश शामिल हैं। लेकिन आपको यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि सार्क का सचिवालय 17 जनवरी 1987 को काठमांडू में स्थापित किया गया था और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, भारत में दक्षिण एशियाई विश्वविद्यालय द्वारा प्रदान की जाने वाली डिग्री और प्रमाण पत्र राष्ट्रीय विश्वविद्यालयों संस्थानों द्वारा प्रदान की जाने वाली संबंधित डिग्री और प्रमाण पत्र के समतुल्य होती है। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है दक्षिण एशियाई विश्वविद्यालय की। आप सभी ये ध्यान में रखेंगे कि दक्षिण एशियाई विश्वविद्यालय सार्क के 8 सदस्य देशों के द्वारा स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है और इसने अपना संचालन 2010 में शुरू किया था। और यहाँ पर जो सर्टिफिकेट दिए जाते हैं, जिन सब्जेक्ट की यहाँ पर पढ़ाई होती है, उनको पास करने पर विद्यार्थियों को जो सर्टिफिकेट दिया जाता है उसका महत्व उतना ही है जितना कि भारत के किसी अन्य विश्वविद्यालय के द्वारा दिए गए सर्टिफिकेट का। यानी कि यहाँ पर जो दूसरा कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, सार्क मध्यस्थता परिषद एक अंतर सरकारी निकाय है जिसका कार्यालय पाकिस्तान में है और वाणिज्यिक, औद्योगिक, व्यापार, बैंकिंग, निवेश तथा ऐसे अन्य विवादों के निष्पक्ष और कुशल निपटान के लिए क्षेत्र के भीतर एक कानूनी ढांचा मंच प्रदान करने के लिए अधिष्ठित है। तो यहाँ पर सार्क मध्यस्थता परिषद की बात हो रही है और आपको यह ध्यान में रखना है कि यह पाकिस्तान में स्थित है और इसका मुख्य काम व्यापार, बैंकिंग, निवेश में जो विवाद होते हैं उसको निष्पक्ष और कुशल तरीके से निपटाना है। तो यहाँ पर जो तीसरा कथन है वो भी पूरी तरीके से सही है, यानी कि पहला कथन गलत है, दूसरा और तीसरा कथन सही है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर दूसरा और तीसरा कथन सही है। इससे जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जहां पर यह कहा गया है पाकिस्तान के द्वारा कि पाकिस्तान सार्क का जो 19वां बैठक है उसको आयोजित करना चाहता है और अगर भारत इसमें भाग नहीं ले सकता है तो भारत यहां पर वर्चुअली इस मीटिंग में प्रस्तुत हो सकता है। यहां पर आपको ध्यान रखना है कि 2016 में सार्क की मीटिंग पाकिस्तान में होने वाली थी, लेकिन उरी में जब इंडियन आर्मी के कैंप में हमला हुआ उसके बाद भारत ने इस सम्मेलन में भाग लेने से इनकार कर दिया।
जिसके कारण यह सम्मेलन उस समय नहीं हो पाया था, क्योंकि भारत के साथ-साथ बांग्लादेश, भूटान और अफगानिस्तान ने भी इस सम्मेलन में भाग लेने से इनकार कर दिया था। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? और यहां पर आपको चार कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, हेपेटाइटिस बी विषाणु काफी कुछ एचआईवी की तरह ही संचरित होता है। तो यहां पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, हेपेटाइटिस सी का टीका होता है जबकि हेपेटाइटिस बी का कोई टीका नहीं होता है। तो यहां पर जो दूसरा कथन है वह गलत है। आपको यह ध्यान में रखना है कि हेपेटाइटिस बी का भी टीका है जो इसे रोकने में सक्षम है, यानी कि यहां पर जो दूसरा कथन है वह गलत है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं कोविड नाइन्टीन टीकों के शेल्फ लाइफ के ऊपर। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जहां पर वैक्सीन के शेल्फ लाइफ को समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर ये वैक्सीन की शेल्फ लाइफ क्या होती है। आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि कोई भी वैक्सीन प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, निष्क्रिय वायरस या सहायक पदार्थों के जटिल मिश्रण से बना होता है, जिसका उद्देश्य आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाना होता है। जिस तरीके से अन्य दवाइयों के लिए जो उनके निर्माता हैं वह उसका लाइफ तय करते हैं, यानी कि एक्सपायरी डेट तय करते हैं, उसी तरीके से वैक्सीन के लिए भी एक्सपायरी डेट या कहें कि शेल्फ लाइफ तय की जाती है। और यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि स्टेबिलिटी का मतलब ये है कि जिन चीजों से मिलकर के टीके का निर्माण किया गया है, वैक्सीन का निर्माण किया गया है, वे सारे पदार्थ टीके के शेल्फ लाइफ के दौरान अपनी जैविक गुणों को, अपने रासायनिक गुणों को, अपने भौतिक गुणों को बनाए रखने में कितने सक्षम हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए किसी टीके का शेल्फ लाइफ यानी कि एक्सपायरी डेट हम कह सकते हैं एक साल का है, तो यहां पर यह देखा जाता है कि अपने शेल्फ लाइफ के दौरान ये टीके कितने स्टेबल होते हैं, यानी कि जिन पदार्थों से मिलकर के ये बने होते हैं उन पदार्थों का रासायनिक, भौतिक और जैविक गुण बरकरार रहता है कि नहीं रहता है। इसी तरीके से यहां पर अगर हम शेल्फ लाइफ की बात करें तो शेल्फ लाइफ का मतलब ये होता है कि एक ऐसी अवधि जिसके दौरान वैक्सीन को अगर सही तरीके से स्टोर किया जाता है तो वह अपने स्पेसिफिकेशन का पालन करता है, यानी कि जो कह करके इसको बनाया गया है, जिसके लिए इसको बनाया गया है, वह उसको पूरा करता है। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि बहुत सारे चरणों से गुजरने के बाद एक टीके की शेल्फ लाइफ और स्थिरता तय की जाती है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज से जुड़े हुए हैं, आप इन सभी न्यूज को रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये डेली क्विज अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।